मैंने में देमंजेन आज हम बात करेंगे एक कमपनी के बारे में जो एग्रो सेक्टर से हैं काफी छोटी कमपनी है और इसका बोनस इशू आया है वन इस टू वन का इसका अगर आप देखेंगे आज 10% अप है 74.50 के उपर ग्लोजिंग हुई है और कमपनी है वाइट एग और इसका अगर आप देखेंगे मार्केट कैप काफी छोटी कमपनी है 130 करोड की कमपनी है और 10 रुपे का फेस वैल्यू है तो इसके फाइनिंशल्स अगर आप देखेंगे कि फाइनिंशल सप्टेंबर कॉटर में अच्छे आये थे इसका टोटल इंकम 45.96 ता और जून कॉटर में 28.11 जो की टोटल इंकम बड़ा है लेकिन अगर नेट प्रोफिट की बात करेंगे तो 3.02 करोड का इनका नेट प्रोफिट रहा और 1.85 का जून कॉटर में खाली अगर वालेट ऐल मार्केट रहता है तो काफी गिरावट इन सटॉक से अंधर देखने को मिलती है और फाइनेंसल्स अगर कंटिनू अच्छे आते हैं तो इस कंपनी में भी ग्रोथ हो सकती है लेकिन गिरावट देखने को मिली हैं तो 10% आज बहले ही बड़ा है लेकिन एक अगर आप देखेंगे bonus issue तो one is to one एक share के उपर एक share देने वाली है company और इसका record date जो है वो आगे जाकर आ जाएगा दो मेने के अंदर ही यह bonus shares credit कर देती है dmat account के अंदर लेकिन खाली अगर आप देखेंगे तो bonus के लिया से stock को लिया नहीं जा सकता है क्योंकि यह छोटी company है अगर market फिर से volatile आता है तो इन stocks के अंदर भी असर गिरता है तो December quarter की पहले नतीजे देख लिए अगर continuous financials के अंदर growth दिखाई देती है profits बढ़ते दिखाई देते हैं तो इस stock के अंदर heart डाल सकते हैं तो आज इसी के बारे में बोलना था आप भी अपना research जरूर करेगा यह जो information थी आप तक पहुचा नहीं थी अगर किसी ने ले रखा है और किसी को यह पता है bonus issue के इसाप से लेना चाते हैं तो आप अपना decision लीजे लेकिन मेरे इसाप से अच्छे stocks में heart डालिए और इसके December quarter के results आने दीजे उसके बाद देखेगा तो आज इसी के बारे में बोलना था वीडियो अच्छा लगा हो तो like करेगा और हमारे चैनल को subscribe करेगा चले thank you